जय हिंद दोस्तों, आप सबों का स्वागत है इस YouTube चैनल eklavya gyan vatika पर। चलिए, हम लोग मानव जनन के बारे में देख रहे थे और हम लोग टेस्टिस का सेक्शन काट कर देखे थे, वृषण का सेक्शन काट कर देखे थे कि उसमें कौन कौन सा पार्ट्स होता है, कहाँ पर शुक्राणु बनेगा, कहाँ पर शुक्राणु का स्टोरेज होगा, ये सब हम लोग देख रहे थे। तो उसी में हम लोग देखेंगे क्या सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स था। सेक्शन जब काटे थे तो उसमें क्या था, एक बार हम लोग थोड़ा सा बस फास्टली क्विकली एक बार रिवीजन कर लें। तो टेस्टिस का एक काटे थे जब सेक्शन, तो क्या देखे थे, इसके अंदर छोटा छोटा चैम्बर था, इसको सेप्टा बोले थे और इसको लोब्यूल बोले थे। ये दो सेप्टा के बीच का जो एक घर नुमा संरचना है इसको लोब्यूल बोले थे। और ऐसी ऐसी संरचना ढेर सारी थी। और इसी लोब्यूल के अंदर नली नुमा कुंडलित संरचना था जो हाईली कॉइल्डेड था, जो चार से पाँच संरचना था, जिसको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स बोले थे। और इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर क्या होता है, स्पर्म का निर्माण होता है, शुक्राणु का निर्माण होता है। और शुक्राणु का निर्माण जिस प्रोसेस से होता है उस प्रोसेस को कहते हैं spermatogenesis. क्लियर है? क्योंकि शुक्राणु बनने की जो प्रक्रिया होती है उसी प्रक्रिया का नाम क्या है, spermatogenesis. तो आज हम लोग इस spermatogenesis प्रक्रिया को ही समझने का प्रयास करेंगे। ये spermatogenesis है क्या और इसमें कैसे होता है, कैसे शुक्राणु का निर्माण होता है। क्योंकि आ, किसी भी पुरुष के पेनिस से जब स्पर्म निकलता है तो वो फुल्ली मैच्योर स्पर्म होता है, उस वो शुक्राणु पूर्णतः परिपक्व होता है। लेकिन आखिर वो परिपक्व होता कैसे है वो तो हम लोग एपिडिडाइमिस में देखे देखेंगे। लेकिन शुक्राणु बनता कैसे है, शुक्राणु बनने का प्रोसेस क्या है, कैसे उसमें समसूत्री विभाजन होगा, कैसे अर्धसूत्री विभाजन होगा, कैसे कैसे क्या होता है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो अब देखिए ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल था, अगर इसका भी हम लोग था सेक्शन काट कर देखें तो इसमें हम लोग क्या देखे थे कि ये नली नुमा संरचना है और इसके अंदर दो प्रकार की कोशिका पाई जाती थी। इसके अंदर क्या थी, दो प्रकार की कोशिका पाई जाती थी। एक था germ cell, primary germ cell या स्पर्मेटोगोनिया जिसको बोले थे, एक था। और दूसरा क्या था, दूसरा था सर्टोली सेल। सर्टोली सेल क्या करता था, जैसे ये जो जर्म सेल है, ये जर्म सेल जिसको स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं, जो यहाँ पे हमने लिखा है स्पर्मेटोगोनिया, ये जो कोशिका है ये शुक्राणु का निर्माण करेगा स्पर्मेटोगोनिया। और इस शुक्राणु का निर्माण जो करेगा तो फिर उसको भोजन कौन देगा? आखिर स्पर्म का निर्माण होगा तो उसको भोजन तो चाहिए, क्योंकि किसी भी जीव को जिंदा रहने के लिए भोजन चाहिए, उसको एनर्जी चाहिए। और भोजन हम लोग इसलिए करते हैं ताकि ऊर्जा की प्राप्ति हो, एनर्जी मिले। अगर एनर्जी नहीं रहेगा तो फिर सारा सिस्टम चौपट हो जाएगा। जैसे आप अगर बाइक चलाते हैं या कार चलाते हैं या कोई भी वाहन का यूज करते हैं तो व्हीकल में क्या करते हैं, फ्यूल को डालते हैं, पेट्रोल को डालते हैं, किसी में डीजल को डालते हैं। अगर उसमें तेल नहीं डालेंगे, उसमें एनर्जी नहीं मिलेगा तो फिर वो गाड़ी नहीं चलेगा। तो उसी ढंग से ये जो स्पर्मेटोगोनिया है जो आगे चल के स्पर्म का निर्माण करेगा तो उसको भी तो भोजन चाहिए। तो ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड कौन करता है, ये सर्टोली सेल, ये जो सर्टोली सेल है ये, और ये पार्ट किसका है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का। तो यहाँ तक हम लोग देख चुके थे। चलिए अब इसके आगे देखते हैं प्राइमरी जर्म सेल जो है, जिसको स्पर्मेटोगोनिया बोले थे, अब उसके अंदर शुक्राणु का निर्माण किस प्रोसेस से होता है उसी के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले जानिए कि शुक्राणु निर्माण की प्रक्रिया को spermatogenesis कहते हैं, शुक्राणु जनन कहते हैं या शुक्र शुक्राणुजन भी इसको बोला जाता है। तो आज हम लोग धीरे धीरे समझने का प्रयास करेंगे, आराम से समझेंगे, इसको रिपीट करके भी आप लोग देखिएगा ताकि आपको समझने में कोई किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो। अगर आप इसको आराम से समझेंगे तो पूरा concept दिमाग में आएगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले जब यौवना आरंभ होता है, प्यूबर्टी, चूँकि प्यूबर्टी वर्ड का हम लोग पहले डिस्कशन कर चुके थे कि प्यूबर्टी क्या है। फिर एक बार देखिए कि प्यूबर्टी वह एज होता है जब किसी भी पुरुष में आ, जनन करने की क्षमता विकसित हो जाती है। जैसे या स्त्री में भी इसी ढंग का हम बात कर सकते हैं कि उस एज में क्या होता है, वो प्रजनन करने के लायक हो जाती है। तो वो कौन सा उम्र है जब कोई भी पुरुष प्रजनन करने के लायक होगा? क्या मान लिया जाए कि किसी पाँच साल का बच्चा है, सात साल का बच्चा है, अगर उसकी शादी करा दी जाए तो क्या वो संतान उत्पन्न कर सकता है, क्या वो बाप बन सकता है? तो जवाब होगा बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि उसमें स्पर्म का निर्माण नहीं हो रहा है। लेकिन कोई पंद्रह साल का लड़का है, अगर वो किसी लड़की के साथ शारीरिक संबंध बनाता है तो क्या वो बाप बन सकता है या नहीं? जरूर बनेगा, क्योंकि उसमें स्पर्म बन रहा है। तो इसका मतलब है कि जब यौवन का आरंभ हो, जब जवानी की शुरुआत हो, और लड़कों में खास करके 12 से 13 साल और लड़कियों में 10 साल से 11 साल की उम्र जो होता है, जहाँ पर प्यूबर्टी एज कहा जाता है, यौवना आरंभ, जहाँ पर जवानी की शुरुआत होती है। तो उस एज में क्या होता है कि स्पर्म का निर्माण भी शुरू हो जाता है। आप देखे होंगे कि जो जो ही यौवन आरंभ हुआ तो आपके पेनिस से स्पर्म भी निकलना शुरू हो जाता है। कुछ अंतराल के बाद, 2-3 दिन के बाद, सप्ताह में या महीना में 3-4 दिन पर क्या होता है कि स्पर्म ऑटोमेटिक बाहर निकलता है। तो ये इसको क्या कहते हैं, यौवनारंभ। तो देखिए सबसे पहले स्पर्मेटोगोनिया, यहाँ पे हम एक सेल को लेकर देखते हैं, एक कोशिका को लेकर अध्ययन करते हैं। तो ये सेल है, तो सबसे पहले क्या हुआ, इसमें माइटोसिस हुआ। तो माइटोसिस जिसको हिंदी में कहते हैं समसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन होने से क्या हुआ कि एक कोशिका टूटकर दो कोशिका में हो गई। तो समसूत्री विभाजन का ये सबसे बड़ा मेरिट है कि उसमें एक कोशिका टूटकर दो बराबर कोशिकाओं में विभक्त हो जाता है, उसे ही समसूत्री विभाजन कहते हैं। और इसमें जो क्रोमोसोम की संख्या होती है शुरुआत में 46 होती है, ठीक है, कितना होता है 46, अर्थात नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना है 46। तो यहाँ अगर ऑब्जेक्टिव में पूछ दिए कि स्पर्मेटोगोनिया में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र की संख्या कितना होगा 46। उसके बाद होगा जब ये जो टूटकर दो कोशिका का निर्माण करता है तो इसको कहते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, या इसको हिंदी में कहते हैं प्राथमिक शुक्र शुक्र कोशिकाएं। यहाँ पे देखिए हमने लिखा है, इसको क्या कहेंगे, प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट या प्राथमिक शुक्र कोशिका। हिंदी इंग्लिश हम दोनों लिखे हैं, इसलिए जो बच्चे हिंदी मीडियम में पढ़ रहे हैं उनको भी ये दिक्कत नहीं होगा, उनको भी समझ में आसानी से आएगी, और जो इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं उनको भी समझने में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। ऐसे बायोलॉजी जो है इंग्लिश में इसका टर्म ज़्यादा आता है, लेकिन हमने प्रयास किया कि आपको हिंदी में भी लिखें, और हिंदी इंग्लिश दोनों बढ़ाने से क्या होगा कि आप दोनों भाषा में इस चीज़ को आसानी से समझ पाएंगे और आपका concept अपनी मातृभाषा में और अच्छा से क्लियर हो पाएगा। इसलिए हमने हर टर्म को हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा है ताकि आपको किसी प्रकार की किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो, ठीक है। तो ये हुआ प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। अब देखिए प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट हुआ तो ये एक कोशिका टूटकर कितना बना, दो कोशिका में, ये भी दो कोशिका में। तो यहाँ जो स्पर्मेटोगोनिया था अब कितना कोशिका में बन चुका है, विभक्त होकर चार कोशिका में। अब देखिए यहाँ पर होता है पहली बार मियोटिक डिवीजन होता है, माने प्रथम बार अर्धसूत्री विभाजन होता है। जब प्रथम बार अर्धसूत्री विभाजन होता है तो फिर क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होने पर क्या होता है, यहाँ पे तो 46 क्रोमोसोम था। जब अर्धसूत्री, अर्ध मतलब आधा, सूत्र मतलब गुणसूत्र, मतलब इसमें मियोसिस में क्या होगा कि इसका गुणसूत्र की संख्या आधा हो जाएगा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या हुआ आधा हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, तेईस क्रोमोसोम है, तो तेईस क्रोमोसोम हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम, और ये बनाएगा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। ये जो ये क्या है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है। अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में एक बार फिर से मियोटिक डिवीजन होता है, एक बार फिर से क्या होगा, द्वितीयक अर्धसूत्री विभाजन होगा। मतलब प्रथम अर्धसूत्री विभाजन से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना था जिसको द्वितीयक शुक्राणु कोशिका बोले थे। अब इसमें फिर एक से बार एक बार क्या होता है कि मियोटिक डिवीजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो समसूत्री विभाजन का लक्षण क्या होता है, उसका मेन कैरेक्टर क्या होता है कि उसमें गुणसूत्र की संख्या, जैसे एक कोशिका है, अगर इसमें छियालीस है, समसूत्री विभाजन होगा तो इसमें दो बराबर कोशिका में बटेगा, है ना, और यहाँ पर छियालीस ही रहेगा, छियालीस छियालीस ही रहेगा। लेकिन अगर अर्धसूत्री विभाजन हो गया तो इसमें क्या होगा कि क्रोमोसोम की संख्या बढ़ जाती है, जैसे यहाँ पर तेईस हो जाएगा और यहाँ पर तेईस हो जाएगा। हम लोग जानते हैं कि मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या कितना होता है, फोर्टी सिक्स। किसी भी व्यक्ति में क्रोमोसोम की संख्या कितना है, छियालीस है, छियालीस जोड़ा, सॉरी छियालीस जोड़ा कहते हैं, छियालीस होता है, तेईस जोड़ा हुआ ना, तेईस दूना छियालीस होता है, बाईस बाईस जोड़ा ऑटोसोम और एक जोड़ा सेक्स क्रोमोसोम होता है, छियालीस या तेईस जोड़ा उसको कहिए। तो यहाँ पर क्या होगा कि स्पर्मेटोसाइट हुआ। अब यहाँ पर क्या है, तेईस हो गया, यहाँ पर फोर्टी सिक्स था, यह संख्या है, नंबर है। अगर इसको हम लोग पेयर में लिखेंगे तो कितना होगा, यहाँ पर हो जाता तेईस जोड़ा, है ना। यहाँ पे हम लोग जोड़ा में नहीं लेकर सीधे लिख रहे हैं तो तेईस हो गया। तो किसी भी व्यक्ति में क्रोमोसोम की संख्या छियालीस बोलिए या तेईस जोड़ा बोल सकते हैं, मतलब बाईस जोड़ा ऑटोसोम और एक जोड़ा सेक्स क्रोमोसोम। लड़की है तो एक्स एक्स होगा सेक्स क्रोमोसोम और लड़का है तो एक्स वाई होगा क्रोमोसोम, है ना। अब देखिए सेकेंडरी oocyte है, सेकेंडरी oocyte जो है फिर एक बार मियोटिक डिवीजन होगा और spermatid का निर्माण करेगा, जिसको शुक्राणु पूर्व या शुक्राणु प्रसव भी कहते हैं। ये जो है spermatid, अब देखिए चार spermatid बना। अब ये spermatid क्या है, डिफ्रेंसिएशन के द्वारा, विभेदन के द्वारा क्या है कि स्पर्म का निर्माण करेगा। ये सब स्पर्म का स्ट्रक्चर है। तो एक स्पर्मेटोगोनिया से क्या है, यहाँ पर चार हम दिखाए हैं कि spermatozoa का निर्माण हुआ, शुक्राणु का निर्माण हुआ। अब ये शुक्राणु जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का हम निर्माण किए थे ऐसे ऐसे, है ना, देखिए याद कीजिए टेस्टिस था, है ना, ये टेस्टिस था, इसके अंदर क्या था, नली नुमा कुंडली संरचना था जिसको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहते हैं। तो ये सारा प्रोसेस इसी के अंतर्गत हो रहा है। अब शुक्राणु का निर्माण हो गया, अब शुक्राणु निकलेगा और शुक्राणु निकल के कहाँ जाएगा, एपिडिडाइमिस में। अब यहाँ पर स्टोर होगा, मैचुरेशन होगा, फर्टिलाइजेशन के योग्य बनेगा, है ना। तो स्पर्म का निर्माण कहाँ होता है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में। स्पर्म निर्माण की फैक्ट्री कहाँ है, स्पर्म निर्माण की प्रक्रिया कहाँ प्रारंभ होती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में। लेकिन स्पर्म का स्टोरेज कहाँ होता है, ये गोदाम कहाँ है, एपिडिडाइमिस में। तो I hope आप ये समझ चुके होंगे। आप इसको एक बार बढ़िया से देखिए और कॉपी पे ड्रॉ करने का प्रयास कीजिए। एक दो बार जब आप ड्रॉ करेंगे, डायग्राम को जब ड्रॉ करेंगे तो मैटर बहुत अच्छे से समझ में आएगा और हाथ प्रैक्टिस भी हो जाएगा। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना परफेक्शन आएगा। तो ये था शुक्राणु जनन की प्रक्रिया, स्पर्म निर्माण की प्रक्रिया, जिसे इंग्लिश में spermatogenesis कहते हैं। इसी ढंग से अंडाणु जनन की भी प्रक्रिया है जिसे ऊजेनेसिस कहते हैं, उसको हम लोग अलग से देखेंगे जब मादा जनन तंत्र का अध्ययन करेंगे तब। तो अभी हम लोग इसके बाद एपिडिडाइमिस को देखेंगे, एपिडिडाइमिस के बाद फिर वास डिफरेंस और इसके अंदर जनन तंत्र में जो भी ग्लैंड्स आते हैं, उसका क्या काम है, वो सबको देखेंगे। उसके बाद हम लोग मादा जनन के बारे में अध्ययन करेंगे। Thank you, all the best. आप अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और अच्छा लगे वीडियो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि सबके पास ये नॉलेज पहुंच सके। Thank you, all the best.